सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आ चुका है साइंस का एक और नया क्लास। चलिए फटाफट आप लोग क्लास पे आ जाइए, शुरू करते हैं आज के इस क्लास को। तो एक नई फुर्ती और एक नई ऊर्जा के साथ में फिजिक्स के कुछ और भी बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने इस क्लास में ऐड किए हैं। तो सिर्फ वही क्वेश्चंस आप साइंस के पढ़िए जो आपके एग्जाम में सीधे आने वाले हैं। और आज के इस क्लास में आपको एहसास हो जाने वाला है कि सच में ये जो प्रश्न आपके सभी एग्जाम्स में आ चुके हैं। तो चलिए देर ना करते हुए आज के हम इस क्लास को शुरू करते हैं।
हाँ तो भाई सबसे पहले यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा कि फर्स्ट फरवरी से अनअकैडमी पे ये Mission NDA 2021 बैच के नाम से कंप्लीट बैच कोर्स शुरू हुआ है। तो जो भी मुझे एनडीए के कैंडिडेट देख रहे हैं उनके लिए एक सुनहरा मौका है कि आप भी अनअकैडमी ज्वाइन करके अपनी तैयारी और भी बेहतर कर सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अनअकैडमी ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। और अनअकैडमी ज्वाइन करने के बाद आप प्लस कोर्स बाई करके ये जो बैच कोर्स शुरू हुआ है एक तारीख से, इसे जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें कितने टॉप एजुकेटर मिलकर के आपकी तैयारी करा रहे हैं। तो जब आप इस बैच कोर्स से अपनी तैयारी करेंगे तो आप खुद सोच सकते हैं आपकी तैयारी का क्या लेवल होने वाला है। और साथ में यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो भी मुझे एयरफोर्स के कैंडिडेट देख रहे हैं उनके लिए ये चार फरवरी से जगुआर नाम का एयरफोर्स बैच कोर्स शुरू हो रहा है, ठीक है, जिसमें टॉप एजुकेटर मिलकर के आपके एयरफोर्स की तैयारी कराने वाले हैं 2021 बैच के लिए। तो जो भी एयरफोर्स के कैंडिडेट हैं जो 2021 बैच की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सुनहरा मौका है कि आप भी अनअकैडमी ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी आज ही शुरू कर दीजिए और बेहतर से बेहतर तैयारी करिए। मुझे प-, आपको एक चीज़ पता है, अनअकैडमी प्रेजेंट में अ, इंडिया का number one online education platform है, ठीक है, जिस पे टॉप एजुकेटर इंडिया के ओवरऑल टॉप एजुकेटर मिलकर के आपकी तैयारी करा रहे हैं। तो आपको देर बिल्कुल भी नहीं करनी है, अपनी तैयारी बेहतर करनी है तो आज ही अनअकैडमी ज्वाइन करिए। तो आपको करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अनअकैडमी ऐप का लिंक मिल जाएगा, जाइए उससे इंस्टॉल कीजिए, अपने आप को उस पर रजिस्टर करिए और रजिस्ट्रेशन के दौरान वहाँ पे आप Referral code में STANDUPCLASSES जरूर यूज कर लीजिएगा, क्योंकि इन टॉप एजुकेटर की जो स्पेशल क्लासेस चलती हैं आप ये Referral code यूज करने के बाद बिल्कुल फ्री देख पाएंगे। और साथ में जब कभी भी आप फ्यूचर में जो है प्लस कोर्सेज बाई करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। सो प्लीज़ रजिस्ट्रेशन के दौरान ये STANDUPCLASSES Referral code जरूर यूज कर लीजिएगा। हाँ जी भाई, तो सबसे पहले तो फटाफट के अंदाज में इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त भी इस क्लास पे हमसे जुड़ सकें और अपनी तैयारी बेहतर से बेहतर कर सकें। चलिए मैं इंतजार कर रहा हूँ, प्लीज़ सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों आज के इस क्लास में सबसे पहले हम लोग इस एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चन आपके कल के क्लास का जो मैंने आपको होमवर्क के तौर पे दिया था सॉल्व करने के लिए, तो आप में से बहुत कम बच्चों ने इसे सॉल्व किया था और बिल्कुल सही किया था, ठीक है। कुछ बदमाश लोगों ने तो किया ही नहीं और कुछ लोगों ने किया था लेकिन उनका गलत था, ठीक है। अब मैंने यही क्वेश्चन क्यों आपको होमवर्क के तौर पर दिया, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये आपके electricity and its applications chapter से है और बिल्कुल उसी चैप्टर से बिल्कुल ऐसा ही एक प्रश्न आपके एग्जाम में हर बार होता है, ठीक है, हर बार होता है, चाहे Navy एमआर का एग्जाम हो या फिर कोस्ट गार्ड का एग्जाम हो। तो आपको इस पर प्रैक्टिस करना होगा। चलिए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है, एक सौ वाट का बल्ब जो है उसका स्विच चार घंटे के लिए ऑन करके रख दिया जाता है, यानी चार घंटे जला के रखा जाता है। तो पूछ रहा है उस चार घंटे में उस सौ वाट के बल्ब ने कितनी यूनिट की इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम की। ऑप्शन नंबर ए चार सौ यूनिट, ऑप्शन नंबर बी पच्चीस यूनिट, ऑप्शन नंबर सी चार यूनिट और option number D zero point four unit.
तो एक चीज़ बताइए, एक यूनिट में कितना किलोवाट घंटा होता है? आपको पता होगा एक यूनिट में एक किलोवाट घंटा होता है, ठीक है। एक यूनिट बराबर एक किलोवाट घंटा बोल सकते हैं। और एक किलोवाट घंटा में कितना वाट होता है? एक हज़ार वाट बराबर एक किलोवाट घंटा होता है, ठीक है, एक हज़ार वाट। हमें यही पता लगाना था, वाट में है बल्ब, वाट हमारा निकल गया। चलिए सॉल्व करते हैं। तो ये हो गया आपका सौ वाट का बल्ब, और नीचे रख दीजिए एक यूनिट इलेक्ट्रिसिटी, यानी जो है कितना, एक हज़ार वाट, ठीक है, एक हज़ार वाट बराबर एक यूनिट ही होगा। गुणे कर दीजिए चार से, चार क्यों? क्योंकि चार घंटे हमने उस बल्ब को जलाया था। अब इसको सॉल्व करिए, दो जीरो कैंसिल हो गया, अब कितना बचा, फोर अपॉन टेन हो गया, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट फोर आएगा, सॉल्व कर लीजिएगा। तो उस सौ वाट के बल्ब ने, ठीक है, चार घंटे में कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम की, जीरो पॉइंट फोर यूनिट की इलेक्ट्रिसिटी जो है उस सौ वाट के बल्ब ने चार घंटे में कंज्यूम की थी। तो बिल्कुल ऐसे ही आपको करना है। मैं आपसे हमेशा कहता हूँ, हमेशा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि एक प्रैक्टिस ही एक इंसान को परफेक्ट बनाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो आज के क्लास का जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सॉरी सेवनटीन है, क्योंकि सिक्सटीन तक हमने किया था, सेवनटीन आज के क्लास में करेंगे। और ये जो क्वेश्चन मैंने आज के क्लास में इंक्लूड किया है, ये कल के क्लास से कहीं बेहद महत्वपूर्ण है। जब मैं सॉल्व कराऊंगा तो आपको एहसास होगा वाकई में ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं। क्वेश्चन क्या है, सबसे पहला, tubelight is filled with, tubelight में क्या भरा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है sodium vapour, option number B argon gas low temperature पे कभी नहीं होगा, option number C mercury vapour at low temperature, ये भी कभी नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन नंबर डी है mercuric oxide and argon gas. तो मैं आपको बताता हूँ, ट्यूबलाइट में मर्क्यूरिक ऑक्साइड भरा जाता है और आर्गन गैस, लेकिन लो टेम्परेचर पे नहीं, ठीक है। आर्गन गैस भरा जाता है लेकिन लो टेम्परेचर पे नहीं। अब देखिए इसमें आर्गन का काम क्या होता है, यानी आर्गन गैस का काम क्या होता है ट्यूबलाइट में। तो सबसे पहला काम वो ये करता है कि वो ऑक्सीजन को अंदर नहीं आने देता है ट्यूबलाइट में। क्यों? क्योंकि यदि ऑक्सीजन अंदर आएगा तो जो टंगस्टन का फिलामेंट होता है उस पर कोरिजन हो जाएगा, मतलब मूर्छा लग जाएगा। क्योंकि आपको पता होगा मेटल जब मॉइस्चर में रखा जाता है तो ऑक्सीजन में कंटेक्ट, ऑक्सीजन के कंटेक्ट में आने के कारण उस पर कोरिजन हो जाता है, मूर्छा लग जाता है, ठीक है। तो सबसे पहला आर्गन क्या काम करता है, ऑक्सीजन को अंदर नहीं आने देता है ट्यूबलाइट में। दूसरा काम क्या करता है, आपको पता होगा किसी भी मेटल का एक मेल्टिंग पॉइंट होता है, जैसे लोहा भी हो गया उसका भी मेल्टिंग पॉइंट होगा, किसी एक ऐसे टेम्परेचर उसको अगर यदि दिया जाए जिस पर वो मेल्ट हो जाता होगा, ठीक है, किसी हाई टेम्परेचर पे, तो ऐसे ही टंगस्टन भी जो है किसी ना किसी टेम्परेचर पे मेल्ट होता होगा। तो वो क्या करता है, आर्गन गैस अंदर जो आपका टेम्परेचर का लेवल है उसे मेंटेन करता है, ठीक है, यानी अधिक टेम्परेचर ना आ सके। क्योंकि आप देखते होंगे, आप कहते हैं कि बल्ब फ्यूज हो गया, बल्ब फ्यूज कैसे होता है, क्योंकि उसमें बहुत अधिक मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है, ठीक है, टेम्परेचर उसका ज़्यादा होता है, फिर क्या होता है वही टंगस्टन जो है मेल्ट हो जाता है और जो उसके आप वायर देखते हैं अंदर वो अलग हो गए होते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसा ही होता है, एवोपोरेट हो जाता है टंगस्टन। तो वो क्या करता है, वो टंगस्टन को एवोपोरेट होने से बचाता है, जो फिलामेंट होता है टंगस्टन का बना हुआ उसको एवोपोरेट होने से बचाता है, दो काम करता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, which of the following is the smallest unit of length. पूछ रहा है लेंथ की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी? Option number A micrometer, option number B nanometer, option number C angstrom और ऑप्शन नंबर डी है फर्मीमीटर। इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले एक चीज़ देख लीजिएगा, एक माइक्रोमीटर में आ, कितनी आ, पावर क्या होता है, एक माइक्रोमीटर का ten to the power six metre होता है, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी होती है, सॉरी मैं पावर बोल रहा था, एक माइक्रोमीटर की वैल्यू कितनी होती है, ten to the power minus six metre होती है। नैनोमीटर की कितनी होती है, ten to the power minus nine metre होती है, ठीक है, वैल्यू मैं बता रहा हूँ। और एंगस्ट्रॉम की कितनी होती है, एक एंगस्ट्रॉम की जो वैल्यू होती है वो होती है ten to the power minus ten metre होता है, ठीक है। और जो फर्मी मीटर का होता है, एक फर्मी मीटर का जो वैल्यू होता है वो ten to the power minus fifteen metre होता है। तो सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा हुआ आपका, ये हुआ ना ten to the power minus fifteen metre, यानी फर्मी मीटर का। तो उसके अकॉर्डिंग लेंथ की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी होती है, फर्मी मीटर होता है, ठीक है। कौन सा होता है, फर्मी मीटर, याद कर लीजिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आ चुका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है विल्हेल्म रॉन्टजन इन्वेंटेड। विल्हेल्म रॉन्टजन ने किस चीज़ का आविष्कार किया था? Option number A radio, option number B x-ray machine, option number C electricity bulb, हाँ, और option number D electric motor. तो विल्हेल्म रॉन्टजन ने जो है किसका इन्वेंशन किया था, एक्सरे मशीन का, याद कर लीजिएगा किसका, एक्सरे मशीन का। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है which of which one of the following liquids is very good conductor of heat. एक चीज़ बताइए, ये, ये जो चारों चीज़ आप देख रहे हैं, मरकरी भी हमेशा लिक्विड स्टेट में होता है, वाटर भी लिक्विड स्टेट में होता है, ईथर भी लिक्विड स्टेट में, और बेंजीन भी जो है लिक्विड स्टेट में होता है। तो पूछ रहा है इनमें से कौन सा लिक्विड जो है हीट का जो है एक अच्छा कंडक्टर है, ठीक है, सुचालक है। तो कौन सा है, मरकरी होगा, क्योंकि आप देखे होंगे जब आप छोटे रहे होंगे तो आपको आपके मम्मी पापा जब आ, किसी डॉक्टर के पास ले जाते होंगे, बुखार यदि आपको होता होगा, ठीक है, तो वो आपके मुंह में क्या डालते हैं, थर्मामीटर रख के जो है आपका टेम्परेचर चेक करते हैं, ठीक है, कि आपको बुखार है कि नहीं। तो टेम्परेचर एक तरह से हीट ही हुआ ना, ठीक है। तो क्या करता है, मरकरी जो है एक अच्छा सुचालक है हीट का, ठीक है, याद कर लीजिएगा, क्योंकि उस थर्मामीटर में मरकरी ही होता है, मरकरी का ही इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the source of electricity energy in an artificial satellite. Artificial satellite में एनर्जी का सोर्स क्या होता है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। Option number A solar cell, option number B mini nuclear reactor, option number C dynamo और ऑप्शन नंबर डी थर्मोपाइल। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट होता है उसमें इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी के लिए यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी के लिए सोलर सेल का इस्तेमाल किया जाता है। किसका, सोलर सेल का। हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, the weight of any body is, पूछ रहा है किसी भी वस्तु का जो वेट है, वजन है, वो क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए पृथ्वी के सतह पे हर जगह सेम होगा, ये तो होगा नहीं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है मैक्सिमम एट पोल्स, पोल्स पे अधिक होगा, या फिर इक्वेटर पे अधिक होगा, या फिर मोर ऑन माउंटेन्स, माउंटेन्स पे अधिक होगा और प्लेन्स पे कम होगा, ठीक है। तो देखिए एक चीज़ बताइए, वेट का फार्मूला क्या होता है? आपको पता होगा weight is equal to mass into G होता है। जी क्या है आपका? जी को बोलते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। और मैं आपको बता दूं जो ये जी का मान है, ठीक है, जी का मान पोल्स पे अधिक होता है, आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, ठीक है। जी का जो मान है, ठीक है, वो पोल्स पे अधिकतर होता है और इक्वेटर पे कम होता है। तो उसके अकॉर्डिंग क्या दिया गया है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, किसी भी बॉडी का वेट मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम होगा पोल्स पे, लेकिन मोर इक्वेटर पे नहीं होगा। इक्वेटर पे क्या होता है, हमेशा कम होता है, ठीक है। तो जी की वैल्यू जो है, ठीक है, वेट का मैंने फार्मूला बता दिया, weight equal to mass into G, यानी जी क्या हो गया आपका, मास हो गया ये और इंटू जी हो गया। जी आपका एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आप पढ़े होंगे, ठीक है। तो जी की जो वैल्यू है वो पोल्स पे हमेशा मैक्सिमम होती है, अधिक होती है, और इक्वेटर पे कम होती है, जबकि इस पे मोड़ दिया गया है, ठीक है। तो सही कौन सा हो जाएगा, मैक्सिमम एट पोल्स, ठीक है। तो किसी भी बॉडी का वेट पोल्स पे हमेशा मैक्सिमम होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर is used, transformer का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए, एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, ऑप्शन नंबर बी, डीसी को एसी में कन्वर्ट करने के लिए होगा नहीं, option number C to setup DC voltage को सेटअप करने के लिए होगा नहीं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी है to setup और स्टेप डाउन एसी वोल्टेज, ठीक है। अब देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जो ट्रांसफर का ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल होता है वो हमेशा क्या किया जाता है, वो एसी वोल्टेज के लिए ही किया जाता है और एसी वोल्टेज के वोल्टेज को बैलेंस करने के लिए किया जाता है, ठीक है। कब अप करना है कब डाउन करना है इसीलिए किया जाता है, ठीक है, ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल, ठीक है। तो एसी वोल्टेज को हमेशा स्टेप अप और स्टेप डाउन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है when a body is taken from the earth to the moon, अगर किसी वस्तु को पृथ्वी से, ठीक है, मून पे ले जाते हैं हम लोग, चंद्रमा पे ले जाते हैं, तो क्या होगा, उसका वेट बढ़ेगा या फिर उसका वेट घटेगा या फिर उसका weight its weight remain unchange हो रहेगा, ठीक है, या फिर इट बिकम कंप्लीटली वेटलेस हो जाएगा। तो एक चीज़ बताइए, आप पढ़े होंगे जो जी का यानी ग्रेविटी का जो मान होता है पृथ्वी पे, ठीक है, वो अगर चंद्रमा पे जाता है कोई वस्तु तो जो ग्रेविटी का मान है वो वन बाई सिक्स हो जाता है चंद्रमा, पृथ्वी की अपेक्षा वन बाई सिक्स हो जाता है, यानी कम हो जाता है। तो हमेशा क्या होगा, किसी भी बॉडी का जो वेट है वो क्या होगा, घटेगा, ठीक है, इट्स वेट विल डिक्रीज, क्या होगा, वेट डिक्रीज होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। ये आप एट्थ नाइन टेंथ में पढ़ चुके हैं, ठीक है, और एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन काफ़ी और काफ़ी बार आ चुका है, एमआर वाले जानते होंगे, ठीक है, क्योंकि कोस्ट गार्ड वाले तो बहुत कम बच्चों ने एग्जाम दिया है, तो एमआर वालों को अच्छे तरीके से पता होगा, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। अगला क्वेश्चन है आपका, an iron ball weighing ten gram sorry ten K G on the earth will weight in space. किसी आयरन बाल का जो वेट है दस के जी है पृथ्वी पे, तो उसका वेट स्पेस में क्या होगा? तो भाई स्पेस में ग्रेविटी होती नहीं है, ठीक है, तो अगर वो उस वो आयरन बाल को हम लोग स्पेस में लेके जाएंगे तो हम लोग उसका जो वेट है ना वो वेटलेसनेस हो जाएगा, मतलब वेट उसका महसूस ही नहीं होगा। जहाँ पे ग्रेविटी नहीं होगी वहाँ पे वेट कैसे होगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा उसका वेट, ठीक है। स्पेस में जाके जीरो हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है sound travels in the form of, sound किस फॉर्म में ट्रेवल करते हैं? Option number A transverse waves के फॉर्म में, option number B longitudinal waves के फॉर्म में, option number C stationary waves के फॉर्म में, या फिर option number D none of these. तो मैं आपको बता दूं जो साउंड होता है वो हमेशा लॉन्गिट्यूडनल वेव्स के फॉर्म में ट्रेवल करता है, ठीक है, आपने पढ़ा भी होगा। तो साउंड हमेशा लॉन्गिट्यूडनल वेव्स के फॉर्म में ट्रेवल करता है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है the mirror used by dentist to examine the teeth of a patient is. कह रहा है कि किसी भी पेशेंट, पेशेंट के जो है टीथ को एग्जामिन करने के लिए जो डेंटिस्ट जिस मिरर का इस्तेमाल करता है वो कौन सा मिरर होता है? ऑप्शन नंबर ए कनकेव मिरर, या फिर ऑप्शन नंबर बी कन्वेक्स, या फिर ऑप्शन नंबर सी प्लेन, या फिर ऑप्शन नंबर डी सिलेंड्रिकल। अभी कल ही मैंने आपको कन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल बताया था, ठीक है, रियर व्यू मिरर के तौर पे कन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता है। तो डॉक्टर कौन सा मिरर यूज करता है? वो कनकेव मिरर का इस्तेमाल करता है। क्यों, जरा बताइए मुझे, एक डॉक्टर कनकेव मिरर का इस्तेमाल क्यों करता है? क्योंकि जो कनकेव मिरर है वो हमेशा किसी भी वस्तु का मैग्नीफाइड इमेज दिखाता है, ठीक है, थोड़ा उसको और मैग्नीफाई कर देता है, थोड़ा बड़ा करके दिखाता है, तो डॉक्टर को देखने में आसानी होती है, इसीलिए वो हमेशा कनकेव मिरर का इस्तेमाल करता है आपके टीथ को एग्जामिन करने के लिए किसी भी पेशेंट के, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है if the doors of a refrigerator are left open for a few hours the room temperature will. पूछ रहा है यदि किसी रेफ्रिजरेटर के दरवाजे को चार घंटे के लिए खोल के छोड़ दिया जाता है तो वहाँ उस रूम का टेम्परेचर क्या होगा जिस रूम में वो रेफ्रिजरेटर होगा। ऑप्शन नंबर ए घटेगा, ऑप्शन नंबर बी बढ़ेगा, option number C remain the same वही रहेगा, या फिर डिक्रीज, केवल उसी एरिया में डिक्रीज होगा जहाँ पे वो रेफ्रिजरेटर है, ठीक है, जहाँ तक उसका प्रभाव है। तो मैं आपको बता दूं यदि किसी रेफ्रिजरेटर के दरवाजे को चार घंटे के लिए खोल के छोड़ दिया जाए और रेफ्रिजरेटर चालू कर दिया जाए, ठीक है, तो क्या होगा, उसका टेम्परेचर बढ़ेगा रूम का, ठीक है, क्या होगा, बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि वो क्या करेगा ना, वो हीट रिलीज करेगा। जो सिस्टम है रेफ्रिजरेटर का, आपको पता होगा जब आप रेफ्रिजरेटर के पीछे आप देखिएगा हाथ लगा के, हमेशा वो हीट रिलीज करता है, ठीक है, तो हीट रिलीज करेगा जिसके कारण क्या होगा, रूम का टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, और अंदर कूल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो अंदर कूल होता है इसलिए बाहर जो हीट निकलती है वो कम मात्रा में निकलती है, और जब अंदर कूल नहीं हुआ तो बाहर जो सिस्टम से हीट निकलेगा वो अधिक मात्रा में निकलेगा, ठीक है, तो इसलिए रूम का टेम्परेचर हमेशा बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा, the safest temperature for keeping food fresh in a refrigerator is. कह रहा है कि वो सेफेस्ट टेम्परेचर कौन सा है कि उस टेम्परेचर पे हम, अ, किसी भी फूड को जो है रेफ्रिजरेटर में रखें तो वो फ्रेश रहे। तो किस टेम्परेचर पे? ऑप्शन नंबर ए चार degree Celsius, option number B आठ degree Celsius, option number C zero degree Celsius और ऑप्शन नंबर डी दस डिग्री सेल्सियस। तो मैं आपको बता दूं यदि किसी भी फूड को चार डिग्री सेल्सियस पे अगर रेफ्रिजरेटर के अंदर रखा जाए तो वो फूड हमेशा फ्रेश रहेगा लंबे समय के लिए। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा जो पानी की डेंसिटी होती है वो चार डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम होती है, ठीक है। आपको पता होगा पानी की डेंसिटी हमेशा चार डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम होती है, जिसके कारण यदि रेफ्रिजरेटर में कोई भी वस्तु चार डिग्री सेल्सियस पे रखते हैं तो वो क्या होगा, वो फूड हमेशा फ्रेश रहेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, during the change of state of matter the temperature of the substance. अब देखिए कह रहा है कि किसी भी, यदि मान लीजिए कोई मैटर है, ठीक है, यदि उसका स्टेट चेंज होता है तो उसके स्टेट के बदलाव के दौरान, ठीक है, यानी वो यदि सॉलिड है तो सॉलिड से लिक्विड बन रहा है, सॉरी सॉलिड से लिक्विड बन रहा है या फिर लिक्विड से गैस बन रहा है, तो उसके मैटर में चेंजेस आ रहे हैं, तो क्या उसका टेम्परेचर घटेगा कि बढ़ेगा, ठीक है, कि वही रहेगा या फिर मे इंक्रीज या फिर डिक्रीज होगा, ठीक है। तो क्या होगा, तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जब किसी भी कोई भी मैटर जब अपना स्टेट चेंज करता है तो टेम्परेचर ना ही घटता है ना ही बढ़ता है। क्यों? क्योंकि वो मैटर, ठीक है, या तो क्या करेगा, एनर्जी लेगा या तो छोड़ेगा, ठीक है, एनर्जी जो हीट है या तो उसे छोड़ेगा या सूखेगा, तभी तो वो अपना जो है वो कर पाएगा, आ, मतलब अपने स्टेट को चेंज कर पाएगा। या तो वो एनर्जी सोखेगा, ठीक है, या तो क्या करेगा, एनर्जी छोड़ेगा, ठीक है। तो दोनों कंडीशन में एक चीज़ बताइए, जब या तो वो एनर्जी सोखेगा या छोड़ेगा तो वो प्रोसेस कौन सा होगा, वो एवोपोरेशन का प्रोसेस हो जाएगा, जिसे हम लोग लेटेंट हीट बोलते हैं, ठीक है। एनर्जी छोड़ेगा तो भी टेम्परेचर नॉर्मल रहेगा, एनर्जी लेगा तो भी टेम्परेचर नॉर्मल ही रहेगा। तो किसी भी मैटर का यदि स्टेट चेंज होता है, ठीक है, तो टेम्परेचर क्या होगा, हमेशा रिमेन सेम वही रहेगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा, which of the following is the best conductor of electricity. कह रहा है कि इनमें से कौन सा जो है आ, सबसे बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, कौन सा है भाई, सिल्वर है। सिल्वर सबसे बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, यह हमारे इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है और इसे हमारे सभी महानुभाव लोग सॉल्व करेंगे, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या देखिएगा, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन मैंने मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ जैसा कि मैंने कल के क्लास में दिया था, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन यहाँ से आता है और मैं नहीं चाहता हूँ आपका ये एक नंबर खत्म हो, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, एक सौ वाट का इलेक्ट्रिक बल्ब दस घंटे के लिए जला के रखा जाता है, what will be the cost of electricity consumed, उस कंज्यूम किए गए इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट क्या होगा यदि, ठीक है, कंजप्शन का रेट क्या है, कॉस्ट सॉरी कॉस्ट क्या है, पाँच रुपये पर यूनिट, ठीक है, यानी यदि पाँच रुपये पर यूनिट के हिसाब से यदि इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होता है उसका वो कॉस्ट है, ठीक है, तो यदि किसी सौ वाट के बल्ब को दस घंटे जला के रखा जाता है तो कितना इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगा, उसके हिसाब से कितना पैसा जो है, मतलब कितने पैसे का, कितने रुपए का जो है इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हो जाएगा, पैसा बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये आप हमें सॉल्व करके बताएंगे। ऑप्शन नंबर ए है पाँच रुपये का, ऑप्शन नंबर बी दस रुपये का, ऑप्शन नंबर सी पच्चीस रुपये या फिर ऑप्शन नंबर डी पचास रुपये। तो जो सही होगा कमेंट करके बताइएगा। और वाकई में यदि क्लास आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ आप क्लास को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिए। मैं जानता हूँ काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो हिंदी मीडियम से हैं, उनको परेशानी हो रही है, लेकिन प्लीज़ मैं प्रयास कर रहा हूँ क्लास को हिंदी में लाने का, ठीक है। क्वेश्चंस को हिंदी में भी मैं ज़रूर लिखूंगा, एक दो दिन आप प्लीज़ वेट कर लीजिए, या तो कल ही हो सकता है हो जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।